हाई फ्रेंट्स इस चोटीजी वीडियो के जरीए अभी हम जानेंगे एकोमोडेशन का क्या मतलब होता है एकोमोडेशन का मतलब होता है निवास इस्थान, निवास, सुविधा, कुंजाईश, सहायता इस्थान या मेल चली इस वर्ड को अच्छे से समझने के लिए कुछ example sentence लेते है अगर आप बोलना चाहे इस शहर में रहना महोंगा है तो एंगलिश में आप ऐसा बोलेंगे ऐकोमोडेशन इस वेरी ऐक्सफेंशिव याकोमोडेशन इस एक्सपेंशिव इन दिस सीटी इस शहर में रहना महेंगा है चलिया और एक example sentence लेते हैं All students are offered free accommodation सभी छात्रों को मुफ्त आवाश की प्रेशकर्स दी जाती है चलिया और एक example sentence लेते हैं First class accommodation is available on all flights इसका हें इंद्यार्थ होता है सभी उड़ानों में प्रथम छरिनी का आवास उपलब्ध है तो friends हीर से एक बर बता देते हूं accommodation का मतलब है निवास इस्थान, निवास, सुविदा, गुंजाईश, सहायाता इस्थान या मेल तो friends उम्मित करते हूं accommodation का मतलब है